Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, railway group D exam 17 सितंबर से स्टार्ट हो रहे हैं, तो उसी के लिए मैं railway के लिए प्रैक्टिस सेट लेकर आया हूं। टोटल इस वीडियो में 30 क्वेश्चन है और यदि आप railway group D exam की तैयारी करें दोस्तों तो आपको इस प्रैक्टिस सेट को जरूर सॉल्व करना चाहिए। और यदि आप 25 प्लस क्वेश्चन राइट करते हैं तो आपकी तैयारी बेहतर चल रही है railway group D exam के लिए। यदि आप 20 से कम यदि स्कोर करते हैं दोस्तों तो आपको और तैयारी को बेहतर करने की आवश्यकता है। तो ये काफ़ी हाई लेवल का और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप इस मॉक टेस्ट को जो है तो जरूर दीजिए, क्योंकि 20 क्वेश्चन जो जनरल अवेयरनेस टॉपिक से पूछे जाने हैं, ठीक है। तो आप इस प्रैक्टिस सेट को देकर आप अपने तैयारी का लेवल जो है तो जरूर पता करें। चलिए दोस्तों, मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसमें Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूँ, तो उस लिंक पर भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे मेरे द्वारा बनाए गए वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं, तो फॉलो जरूर कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लें, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। पहला क्वेश्चन है, भारत में सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है? आपको बताना है कि भारत में सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है। ऑप्शन है महाराष्ट्र, केरल, गुजरात या पश्चिम बंगाल। आपके पास दो सेकंड का टाइम है इस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन सी गुजरात। आपको बता दें दोस्तों भारत के नौ राज्य समुद्री तटरेखा रेखा से लगे हैं, जिसमें से गुजरात की तटरेखा सर्वाधिक लंबी है। और इसके बाद कौन सा है? इसके बाद है आंध्र प्रदेश दूसरे स्थान पर है, ठीक है। तो फर्स्ट नंबर पर है गुजरात, सेकंड पर आंध्र प्रदेश, ठीक है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस बौद्ध साहित्य में महात्मा बुद्ध ने नैतिक एवं सिद्धांत संबंधित प्रवचन संकलित किए हैं? आपको बताना है कि इनमें से किस बौद्ध साहित्य में महात्मा बुद्ध के नैतिक एवं सिद्धांत संबंधित प्रवचन जो तो संकलित हैं। तो दोस्तों ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं, आपको राइट आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना है। आप मेरे साथ सॉल्व जरूर करिएगा, क्योंकि railway group D exam की तैयारी करें तो आपको प्रैक्टिस करने की ज़्यादा से ज़्यादा आवश्यकता है। एग्जाम जितना नज़दीक है आपको उतना ज़्यादा प्रैक्टिस करना जरूरी है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी सूत्र पिटक में, ठीक है। आपको बता दें कि महात्मा बुद्ध के नैतिक एवं सिद्धांत से संबंधित जो प्रवचन है सूत्र पिटक में संकलित है। नेक्स्ट है, भारत में सबसे कम नगरीय जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? आपको बताना है कि इनमें से कौन सा राज्य सबसे कम नगरीय जनसंख्या वाला है। ऑप्शन है सिक्किम, केरल, नागालैंड, मणिपुर। तो राइट आंसर आपको दोस्तों कमेंट बॉक्स में लिखना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन है सिक्किम में, ठीक है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में सबसे कम नगरीय जनसंख्या वाला राज्य सिक्किम है। फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित राजपूत वंशों में से किसने आठवीं शताब्दी में दिल्ली का यानी दिल्ली शहर की स्थापना की थी? ऑप्शन है परमार वंश, सोलंकी वंश, तोमर वंश, चौहान वंश। राइट आंसर होगा दोस्तों इसका ऑप्शन सी तोमर वंश। आपको बता दें तोमर वंश का जो शासक था अनंगपाल ने दिल्ली यानी दिल्ली का नगर की स्थापना की थी, ठीक है। नेक्स्ट है, इनमें निम्न में से किस सुल्तान ने बाजार सुधार लागू किए थे? आपको बताना है इनमें से किस सुल्तान ने बाजार सुधार लागू किए थे। ऑप्शन है जलालुद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद तुगलक या बलबन।
तो इसका सही उत्तर करेक्ट आंसर है दोस्तों वो होगा ऑप्शन बी अलाउद्दीन खिलजी। ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी। आपको बता दें कि बाजार सुधार के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने कई कार्य किए, जिसके लिए उसने दीवान रियासत, सहनाए मंडी, बरीद आदि अधिकारियों की नियुक्ति की तथा बाजार के लिए मूल्य नियंत्रण प्रणाली को लागू किया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है railway एग्जाम के लिए। नेक्स्ट है, गुप्त साम्राज्य द्वारा इनमें से किन्हें कर रहित भूमि, कर रहित कृषि भूमि प्रदान की जाती थी? ऑप्शन है सैन्य अधिकारियों को, सिविल अधिकारियों को, ब्राह्मणों को या दरबारी विद्वानों को। जिसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी ब्राह्मणों को। ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन सी ब्राह्मणों को। दोस्तों यदि आप railway group D एग्जाम की तैयारी करें तो आपके लिए एल बुक पब्लिशर द्वारा रिवीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पीडीएफ फाइल तैयार की गई है। लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। मात्र तीस रुपये की बुक है और उसमें रिवीजन के लिए काफ़ी अच्छा कंटेंट जो तो है, तो आप उस बुक को जरूर देख लें। लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस मुगल सम्राट ने शिक्षा संबंधी सुधार किए थे? इनमें से किस मुगल सम्राट ने शिक्षा संबंधी सुधार किए थे? ऑप्शन है जहांगीर, शाहजहां, हुमायूं, अकबर। तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन डी अकबर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी रचना संत तुलसीदास की नहीं है? इनमें से कौन सी रचना ऐसी है जो संत तुलसीदास की नहीं है? आपको आंसर इसमें बताना है। राइट आंसर है ऑप्शन डी साहित्य रत्न। ठीक है, तुलसीदास एक महान कवि तथा साहित्यकार थे जिन्होंने गीतावली, कवितावली तथा विनय पत्रिका नामक ग्रंथों की रचना की है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों नाइन्थ नंबर का, शिवाजी के शासनकाल में विदेश मंत्री को कहा जाता था। शिवाजी के शासनकाल में विदेश मंत्री को क्या कहा जाता था? सुमंत, अमात्य, सरे नौबत या सचिव। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन है सुमंत। ठीक है, शिवाजी के शासनकाल में विदेश मंत्री को सुमंत कहा जाता था, जो उनके अष्टप्रधान में से एक था। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस सिख गुरु ने खालसा पंथ की स्थापना की थी? आपको बताना है कि इनमें से किस सिख गुरु ने खालसा पंथ की स्थापना की थी। राइट आंसर दोस्तों इसका ऑप्शन है गुरु गोविंद सिंह। ठीक है, चलिए आपको बता दें सिखों के जो अंतिम गुरु थे दोस्तों गुरु गोविंद सिंह ने बैसाखी के दिन सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में खालसा पंथ की स्थापना की थी। कब की थी? सोलह सौ निन्यानवे में। अक्सर ये डेट भी पूछ लेता है, ईयर भी पूछ लेता है, तो आपको याद रखना सोलह सौ निन्यानवे में खालसा पंथ की स्थापना की गई थी। और उन्होंने सिखों के लिए पांच ककार यानी केश, कंघा, कृपाण, कक्षा और कड़ा जो है तो अनिवार्य कर दिया था। अगला क्वेश्चन, अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? आपको बताना है कि अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी, जिसका राइट आंसर है दोस्तों वो होगा ऑप्शन डी 1906 में। ठीक है, 1906 में जो है तो मुस्लिम अखिल भारतीय मुस्लिम की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट है, वर्ष उन्नीस सौ अड़तीस के लिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया था? वर्ष उन्नीस सौ अड़तीस के लिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया था? राइट आंसर है ऑप्शन बी सुभाष चंद्र बोस जी को। नेक्स्ट है दोस्तों, भारत के विभाजन से संबंधित माउंटबेटन योजना सरकारी तौर पर घोषणा कब हुई थी?
तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को। ठीक है, देखिए आपको बता दें कि भारत के जो तत्कालीन वायसराय थे लॉर्ड माउंटबेटन ने तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को घोषणा की कि भारत का विभाजन ही इस समस्या का हल है और उस भारत के दो राष्ट्र भारत तथा पाकिस्तान विभाजित कर दिया जाए और इस घोषणा को तीन जून योजना के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस गवर्नर जनरल ने भारत में स्थायी बंदोबस्त, स्थायी भू राजस्व व्यवस्था स्थापित की थी? ऑप्शन है Lord John Shore, Lord Clive, Lord Cornwallis या लॉर्ड वारेन हेस्टिंग। इसका राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन सी लॉर्ड कॉर्नवालिस। देखिए आपको बता दें गवर्नर जनरल जो लॉर्ड लॉर्ड कॉर्नवालिस थे वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था लागू की थी, जिसके आधार पर जमींदारों को भू राजस्व का 90 परसेंट भाग कंपनी को देना होता था। इसमें जमींदार भू राजस्व की दर तय करने के लिए स्वतंत्र थे। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार ने किस वर्ष में चौदह प्रमुख निजी बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया था? ठीक है, ऑप्शन है 1968, 1976, 1969, 1965। आपको राइट आंसर बताना है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी 1969 में। आपको बता दें कि देश के चौदह बड़े निजी बैंकों का सरकार ने 1969 में राष्ट्रीयकरण किया था। इसके बाद जो दोस्तों छह अन्य बैंक बैंकों का राष्ट्रीयकरण 15 अप्रैल उन्नीस सौ अस्सी को किया गया था। ठीक है, 15 अप्रैल 1980 में। अगला क्वेश्चन है, सुंदरबन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियां कौन कौन सी हैं? ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं, तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन है गंगा ब्रह्मपुत्र, गंगा और ब्रह्मपुत्र। आपको बता दें गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी डेल्टा, जो गंगा गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी है, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा जो है तो माना जाता है, जो मेघना तथा हुगली नदी के बीच स्थित है। ठीक, आपको बता दें डेल्टा वाले क्षेत्र में सुंदरी वृक्ष की अधिकता, इसी कारण जो है तो इसे सुंदरवन का डेल्टा कहा जाता है। ठीक है, सुंदरवन का डेल्टा क्यों कहा जाता है? क्योंकि जो है तो सुंदरी वृक्ष की अधिकता है। ठीक है, इसका राइट आंसर है गंगा और ब्रह्मपुत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी ओडिशा में। आपको बता दें चिल्का झील ओडिशा राज्य में स्थित है, जो भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। यहाँ पे एक क्वेश्चन बनता है कि भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी? वो है चिल्का झील, जो कि ओडिशा में स्थित है। नेक्स्ट है, भारत पाकिस्तान के किस युद्ध के पश्चात बांग्लादेश एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में स्थापित हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर में। आपको बता दें 26 मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर को बांग्लादेश एक पूर्ण रूप से स्वतंत्र स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में अस्तित्व में आया। इससे पहले यह पाकिस्तान का पूर्वी भाग कहलाता था। राइट आंसर है ऑप्शन सी मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर में। नेक्स्ट है, अंतःस्थलीय अपवहन नदी का उदाहरण कौन सा है इसमें से? उसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन बी घग्गर। आपको बता दें कि दोस्तों शिवालिक की पहाड़ियों से उत्पन्न जो तो घग्गर नदी अंतःस्थलीय अपवहन नदी का एग्जाम्पल उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, कर्क रेखा गुजरती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी इन सभी राज्यों से। आपको बता दें कर्क रेखा भारत के बीचों बीच गुजरती है, जिस पर ये राज्य कौन कौन से हैं? मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान तथा गुजरात। नेक्स्ट है डरबन नगर कहाँ स्थित है? तो काफ़ी इजी क्वेश्चन, इसका राइट आंसर ऑप्शन है दक्षिण Africa. Question number twenty two, Himalaya की ऊंची चोटी कंचनजंगा कहाँ स्थित है, किस राज्य में स्थित है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका right answer option C Sikkim में। आपको बता दें कि हिमालय की ऊंची चोटी कंचनजंगा भारत के सिक्किम राज्य में स्थित है।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय जनता पार्टी के गठन के पश्चात इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? इसके पहले अध्यक्ष कौन थे? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन बी अटल बिहारी वाजपेयी जी। ठीक है, देखिए आपको बता दें अटल बिहारी वाजपेयी जी भारतीय जनता पार्टी के पहले अध्यक्ष थे, वो वर्ष उन्नीस सौ छियासी तक जो है तो इस पद पर बने रहे। अगला क्वेश्चन दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, भारतीय साम्यवादी दल का विभाजन दो दलों सीपीआई और सीपीआईएम में किस वर्ष हुआ था? राइट आंसर है ऑप्शन बी 1964 में। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी फाइव, राज्य विधान परिषद का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में रखा गया है? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ट्वेंटी फाइव का बी आर्टिकल 171। आपको बता दें कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद उन्नीस सौ इकहत्तर के अनुसार राज्य विधान परिषद का प्रावधान किया गया, जिसकी सदस्य संख्या विधानसभा के सदस्यों की संख्या के एक तिहाई होती है। वर्तमान में भारत के जो तो छह राज्यों में विधान परिषद स्थित है। अगला क्वेश्चन, किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत समाज के समाजवादी ढांचे की स्थापना का संकल्प लिया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी द्वितीय पंचवर्षीय योजना में। आपको बता दें कि भारत की द्वितीय पंचवर्षीय योजना 1956 से 1961 तक थी, जो कि पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। ठीक है, यहाँ पे ये मॉडल भी पूछ लेता है कई बार किस मॉडल पर थी, तो ये पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। आपको बता दें कि इस योजना का उद्देश्य था समाज में समाजवादी ढांचे की स्थापना करना। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन है दोस्तों, वर्ष 2011-12 को आधार वर्ष मानते हुए 2013-14 में भारत की औद्योगिक विकास दर क्या थी? तो आपको राइट आंसर लिखना है दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी फोर पॉइंट फाइव। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी एट नंबर का, भारत में पंचायती राज की त्रिस्तरीय व्यवस्था का अनुमोदन किस समिति के द्वारा किया गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए बलवंत राय द्वारा। आपको बता दें दोस्तों 1957 में गठित जो तो बलवंत राय मेहता समिति ने त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली के गठन की सिफारिश की थी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, गैट कार्यालय कब और कहाँ स्थापित हुआ था? गैट, अभी गैट क्या है आपको बता देते हैं, general agreement on tariff and trade. क्या है फुल फॉर्म इसका? General agreement on tariff and trade. ठीक है, और इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन डी जिनेवा 1948 में। आपको बता दें कि general agreement of on tariff and trade यानी गैट की स्थापना जिनेवा में 30 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को हुई थी, लेकिन 1 जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस से प्रभावी हुआ था। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा। लास्ट क्वेश्चन है, भीमराव अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय स्पोर्ट्स स्टेडियम कहाँ स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए फैजाबाद में। ठीक है, भीमराव अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय स्पोर्ट्स स्टेडियम यूपी के फैजाबाद जिले में जो है स्थापित किया गया है। तो ये थे railway group D एग्जाम और अन्य एग्जाम के लिए प्रैक्टिस सेट, काफ़ी इंपॉर्टेंट थे हाई लेवल के। और आप यदि सॉल्व कर ले तो प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा, मैं सभी कमेंट रीड करूंगा, देखते हैं आप लोग कितने स्कोर किए हैं। साथ ही साथ यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार भी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। साथ ही वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा, इसे शेयर कर दीजिए दोस्तों के साथ। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। साथ ही साथ यहाँ पे एक वीडियो प्ले होगी जनरल साइंस की जो मैंने कल बनाया था, तो आप उसको यदि नहीं देखें तो जरूर देख लें, चैनल पे जाके भी देख सकते हैं आप, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और एल बुक पब्लिशर द्वारा जो बुक मैंने बताया वो आप बुक भी परचेज कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी रिवीजन की दृष्टि से, मात्र तीस रुपये की बुक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, आपको all the best, thank you, जय हिंद, जय भारत।